आदि में शब्द था, शब्द ईश्वर के साथ था, शब्द के द्वारा ईश्वर ने सब कुछ बनाया। उसी शब्द के द्वारा आज असंख्य मानवों की मुक्ति होती है, नवनिर्माण होता है। मुक्ति का संदेश।
मेरे प्रिय मित्रों, मैं आप सभी को इस कार्यक्रम में फिर एक बार प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थ्यवान नाम पर स्वागत करना चाहता हूँ। आपसे अनुरोध करूँगा, पवित्र वचनों को सुनते समय प्रभु की उपस्थिति का अनुभव करने का प्रयास करें। जब आप इन वचनों को सुन रहे हैं, प्रभु आपके करीब हैं और आपके जीवन में प्रभु एक कार्य करने जा रहे हैं, ऐसा विश्वास करें। एक विश्वासी का जीवन ईश्वर पर निर्भर जीवन है। संत पौलुस कहते हैं कुरिन्थियों के दूसरे पत्र के अध्याय पांच उसके वाक्य सात में कि हम आँखों देखी बातों पर नहीं बल्कि विश्वास पर चलते हैं। हम आँखों देखी बातों पर नहीं बल्कि विश्वास पर चलते हैं। एक विश्वासी का जीवन विश्वास पर जीवन है, विश्वास की यात्रा है और इसीलिए वह ईश्वर पर निर्भर रहता है, स्वयं पर नहीं, लोगों पर नहीं, मनुष्यों पर नहीं, अन्य शक्तियों पर नहीं, बल्कि ईश्वर पर निर्भर रहता है। कुछ दिन पहले मैं एक विश्वासी के घर गया हुआ था। वह मेरी पुत्री के समान है, कई वर्षों से आश्रम आ रही है, प्रभु पर बहुत विश्वास करती है और काफी समय प्रार्थना में बिताती है। जीवन के हर क्षण में वो प्रभु की उपस्थिति महसूस करती है। संयुक्त परिवार में रहती थी और इसीलिए कई प्रकार के दुखों का सामना करना पड़ा। उसके पति को अन्य भाइयों ने तिरस्कार किया। सब लोग मिलकर बिजनेस करते थे, बिजनेस से उनको अलग किया गया, परिवार में ही अलग किया गया, घर पे ही अलग किया गया। उसको काफी घाटा सहना पड़ा। हर समय वो पुत्री बोला करती थी, प्रभु के लिए कुछ भी असंभव नहीं है, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए। लेकिन छह साल पहले उस पुत्र की ऐसी हालत हो गई कि उसके पास कोई काम नहीं था। बहुत उदास था, हताश था। ऐसी अवस्था में प्रभु ने उसको एक नया कार्य सौंप दिया, एक ऐसा नया काम कि आप विश्वास नहीं करेंगे, पिछले पांच वर्षों में उसने काफी कमा लिया।
उसने अपने लिए एक अलग से मकान बनाया। उसके शिलान्यास के लिए मैं गया था और जिस समय मैं इस बार गया था, मैंने देखा कि उसने तीन मंजिल का बहुत सुंदर आलीशान मकान बना दिया, भव्य मकान। जब मैं उसके छत पे खड़ा था, मेरा हृदय गदगद हो रहा था। मैंने उस पुत्र से पूछा कि तुम इतना बड़ा मकान कैसे बना पाए? उसने कहा कि इसके अलावा मैंने तीन चार जगह और जमीन ली है। यानी पाँच साल के अंदर प्रभु ने इतनी सारी आशीषें दी। संत यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय पंद्रह उसके वाक्य सात में प्रभु यीशु ने जो कहा वो बात उस समय मुझे याद आई। प्रभु ने कहा है, यदि तुम मुझमें रहो और मेरी शिक्षा तुम में बनी रहे, तुम जो चाहे मांगो वो तुम्हें दिया जाएगा। यदि तुम मुझमें रहो और मेरी शिक्षा तुम में बनी रहे तो तुम जो चाहे मांगो और तुम्हें दिया जाएगा। वास्तव में उस पुत्री के जीवन में प्रभु ने यही करके दिखाया। जब छत पे खड़ा था, मैंने उस भाई से पूछा कि पुत्र, लोग तुम्हारे विकास के बारे में क्या कहते हैं? उसने कहा कि Swamiji, लोग कहते हैं सबसे पहले इसकी पत्नी और बच्चे प्रभु पर विश्वास करते हैं, इसलिए प्रभु ने इतना बड़ा वरदान दिया है। यशायाह नबी के ग्रंथ के अध्याय 45 उसके वाक्य तीन में प्रभु कहते हैं, मैं तुम्हें अंधकार में छिपा हुआ खजाना, गुप्त स्थानों में रखी हुई संपत्ति दूँगा। मैं तुम्हें अंधकार में छिपा हुआ खजाना, गुप्त स्थानों में रखी हुई संपत्ति दूँगा। और वास्तव में उस परिवार के जीवन में प्रभु ने यह करके दिखाया। प्रिय मित्रों, आप जिस ईश्वर पर विश्वास करते हैं वो जीवित है। वो असंभव को संभव करने वाला ईश्वर है। वो सर्वशक्तिमान ईश्वर है। उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है। वो आपको प्यार करता है, आपके पापों को क्षमा करता है, आपके कलंक को मिटा देता है, आपके हर पाप को नजरअंदाज करता है, आपको साथ देता है, आपके आंसुओं को पोंछ देता है, आपको ऊपर उठाने में समर्थ है। आइए हम प्रार्थना करें एक पल के लिए। अपने दोनों हाथों को अपने सीने पर लगाइए और इस समय इन बातों पर विश्वास कीजिए कि मैं जिस ईश्वर पर विश्वास करता हूँ वह जीवित ईश्वर है, जिंदा ईश्वर है, वो सर्वशक्तिमान ईश्वर है। उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है। वो असंभव को संभव करने वाला ईश्वर है। वो मुझे प्यार करने वाला ईश्वर है, मेरे पापों को क्षमा करने वाला ईश्वर है, मेरे कलंक को मिटाने वाला ईश्वर है, मेरे जीवन में महान कार्य करने वाला ईश्वर है। उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है। पूर्ण विश्वास कीजिए और एक ऐसे ईश्वर पर निर्भर होने के लिए तैयार हो जाइए। जीवन की हर परिस्थिति में उस सर्वशक्तिमान ईश्वर पर निर्भर रहने के लिए तैयार हो जाइए।
आंखें खोलिए मेरे प्रिय मित्रों, हमें ऐसे एक ईश्वर पर निर्भर होना सीखना होगा। हमारा जीवन ईश्वर पर निर्भर जीवन होना चाहिए। चार बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूं जिसके द्वारा हम ईश्वर के महान कार्यों को अपने जीवन में देख सकते हैं। सबसे पहली बात, ईश्वर के क्रियाशीलता के लिए प्रतीक्षा करें। ईश्वर की क्रियाशीलता के लिए प्रतीक्षा करें। स्तोत्र सैंतीस उसके वाक्य सात में प्रभु का वचन कहता है कि मौन रहकर प्रभु की प्रतीक्षा करो। मौन रहकर प्रभु की प्रतीक्षा करो। याद रहे, ईश्वर ने इब्राहिम से कहा कि मैं तुम्हें आकाश के तारों की तरह असंख्य संतान दूंगा, समुद्र तट के बालू कणों की तरह असंख्य संतान दूंगा। और इब्राहिम ने 24 साल तक इसकी प्रतीक्षा की। 24 साल तक ईश्वर की उस प्रतिज्ञा की पूर्ति के लिए इब्राहिम ने प्रतीक्षा की और ईश्वर ने अपनी प्रतिज्ञा को पूरी की। एक विश्वासी को सबसे पहले मौन रहकर ईश्वर की प्रतिज्ञा की पूर्ति के लिए प्रतीक्षा करनी होगी। फिलिपियों के पत्र के अध्याय चार वाक्य छह में संत पौलुस हमें बताते हैं, आपने इस वचन को बार-बार सुना है। संत पौलुस कहते हैं, किसी बात की चिंता न करें, हर जरूरत में प्रार्थना करें, विनय तथा धन्यवाद के साथ अपना निवेदन प्रभु के सम्मुख रखें। विनय तथा धन्यवाद के साथ अपना निवेदन प्रभु के सम्मुख रखें। उसके बाद क्या करें? प्रतीक्षा करें। कैसी प्रतीक्षा? उम्मीदों के साथ प्रतीक्षा कि प्रभु मेरी प्रार्थना को सुन रहा है, प्रभु मेरी प्रार्थना को पूर्ण कर रहा है। दूसरी बात, वो बात यह है कि हमें अपनी योजनाओं को ईश्वर की योजनाओं के अनुसार बनाना पड़ेगा। हमें अपनी योजनाओं को ईश्वर की योजनाओं के अनुसार बनाना पड़ेगा, यानी ईश्वर की इच्छा पर छोड़ना होगा। पिछले सप्ताह में एक जवान लड़की आश्रम आई थी, करीब 24-25 साल की लड़की, और वो पढ़ा रही है। एक तरह से वो अनाथ है, उसके पिता नहीं है, मां ने दूसरी शादी की और अनाथ की तरह बचपन से पल रही है। और वो लड़की मेरे सामने बैठकर रोती हुई कई बातें बता रही थी, अपने जीवन के बारे में बता रही थी। अपनी युवावस्था से ही वो लड़की प्यार की खोज में है।
पिता के प्यार की खोज में, माँ के प्यार की खोज में। और उसने खुलकर मुझसे कहा कि प्यार की खोज में ना जाने कहाँ कहाँ मैं नहीं पहुँची। एक एक लड़के को वो बदलती जा रही थी और वो धोखा खाती जा रही थी। अंत में वो एक लड़के को प्यार करती थी, लेकिन उस लड़के ने भी उसको धोखा दिया और वो दूसरी लड़की के साथ चला गया और संभवतः उसके साथ शादी होगी। अंत में यह लड़की रोती हुई मुझसे कह रही थी कि Swamiji मुझे वही लड़का चाहिए, I want that boy, मुझे उसी लड़के से शादी करनी है। मैंने कहा बेटी अगर वो तुमसे प्यार करता तो तुम्हें नहीं छोड़ता, तुम्हें छोड़ने से तुम्हें इस बात का एहसास हो रहा है कि वो तुमको प्यार ही नहीं करता है, उसको छोड़ दो, लेकिन वो लड़की छोड़ने को तैयार नहीं है। हम सब के अंदर इस प्रकार की जिद होती है, हम जिसको पकड़े हैं उसको छोड़ने को तैयार नहीं है। हम सोचते हैं कि हमने जो पकड़ा है वही सही है, लेकिन हमें सत्य को स्वीकार करना है कि हमारी सीमाएँ होती हैं, हमारी दृष्टि की सीमा होती है, हमारी सोच की सीमा होती है, हमारे ज्ञान की सीमा होती है। हम भविष्य के बारे में नहीं जानते। हम ये जानते हैं कि फलाना व्यक्ति मुझे अभी फिलहाल प्यार करता है, फलाना व्यक्ति मेरे लिए करता है, लेकिन कल क्या होगा हम नहीं जानते। यशायाह नबी के ग्रंथ के अध्याय दो उसके वाक्य बाईस में प्रभु कहते हैं मनुष्यों पर भरोसा मत रखो, मनुष्य नाक के श्वास के सदृश है। मनुष्य नाक के श्वास के सदृश है और उससे ज्यादा क्या है। तो हमारी सीमाएँ होती हैं और हमारी सारी योजनाएँ उन सीमाओं की परिधि में होती हैं। यिर्मयाह नबी के ग्रंथ के अध्याय उनतीस उसके वाक्य ग्यारह में प्रभु कहते हैं तुम्हारे लिए निर्धारित योजनाएँ मैं जानता हूं, तुम्हारे लिए निर्धारित योजनाएँ मैं जानता हूं, तुम्हारे आशामय भविष्य की योजनाएँ, तुम्हारे लिए हितकर योजनाएँ। वाक्य बारह में प्रभु कहते हैं तुम मुझे पुकारोगे और मैं तुम्हें सुनूँगा, तुम मुझसे प्रार्थना करोगे और मैं तुम्हारी प्रार्थना को सुनूँगा, तुम मुझे ढूंढोगे मैं तुम्हें मिल जाऊँगा। वाक्य तेरह में प्रभु कहते हैं यदि तुम संपूर्ण हृदय से मुझे ढूंढोगे मैं तुम्हें मिल जाऊँगा और मैं तुम्हारे भविष्य को पलट दूँगा। यदि तुम संपूर्ण हृदय से मुझे ढूंढोगे तो मैं तुम्हें मिल जाऊँगा और मैं तुम्हारे भविष्य को पलट दूँगा। इस संपूर्ण हृदय से ढूँढने का अर्थ क्या है? ईश्वर को पाना, ईश्वर की इच्छा को जानना। तब प्रभु कहते हैं मैं तुम्हारे भविष्य को पलट दूँगा, तुम्हारे जीवन में जो असंभव सी बातें हैं उन सारी बातों को मैं संभव कर दूँगा। प्रभु सक्षम है। उसके लिए हमें चाहिए कि हम अपनी योजनाओं को प्रभु के अधीन कर देंगे, प्रभु के अधीन कर देना। मां मरियम की तरह यह कहना कि मैं प्रभु की दासी हूं, तेरा कथन मुझमें पूरा हो।
मैं प्रभु की दासी हूँ, तेरा कथन मुझमें पूरा हो। प्रभु यीशु की तरह यह कहना कि हे पिता, मेरी इच्छा नहीं, तेरी इच्छा पूरी हो। जिस समय हम अपनी जरूरतों को, अपनी इच्छाओं को, अपनी योजनाओं को प्रभु के हाथों में सुपुर्द कर देंगे, यानी प्रभु की योजनाओं के अनुसार करेंगे, प्रभु की इच्छा के अनुसार करेंगे, तो हमारे जीवन में प्रभु के महान महान कार्य हमें देखने को मिलेंगे। हमें जिद नहीं करना होगा, हमें प्रभु के सामने अपने निवेदनों को रखना होगा और प्रभु पर भरोसा रखना होगा। तीसरी बात, समर्पण। वास्तव में भक्ति में सबसे आवश्यक और सबसे कठिन बात समर्पण है। सबसे आवश्यक बात समर्पण है। आप कितनी ही भक्ति करें, प्रार्थना करें, वचन पढ़ें, चिल्लाएँ, पूजन करें, अर्चन करें, लेकिन अगर आपके अंदर समर्पण नहीं है तो वो सारा पूजन अर्चन, सारी प्रार्थनाएँ नगण्य है। संपूर्ण समर्पण, पूरा समर्पण। संत पेत्रुस अपने पहले पत्र के अध्याय एक उसके वाक्य सात में कहते हैं, आप अपनी सारी चिंताएँ उस पर छोड़ दें क्योंकि वह आपकी सुधि लेता है। कितना सुंदर वचन है। आप अपनी सारी चिंताएँ उस पर छोड़ दें क्योंकि वह आपकी सुधि लेता है। पेत्रुस कहते हैं कि आप अपनी सारी चिंताएँ, एक एक चिंता, सारी चिंताएँ, ये बात आज हमारे मन में गूंजती रहे। आप अपनी सारी चिंताएँ, एक एक चिंता उस पर छोड़ दें। शब्दों का ख्याल कीजिए, उस पर छोड़ दें। आगे पेत्रुस कहते हैं क्योंकि वह आपकी सुधि लेता है, वह आपकी सुधि लेता है। जितना आप अपने बारे में चिंतित हैं, जितना आप अपने परिवार के बारे में चिंतित हैं, उससे कई गुना ज्यादा प्रभु आपके बारे में चिंतित हैं। हम ना भूलें, प्रभु ने हमें हमारी माताओं के गर्भ में बनाया है, हमारा निर्माण किया है। सूक्ति ग्रंथ के अध्याय सोलह उसके वाक्य एक में आपने पढ़ा होगा। सूक्ति ग्रंथ अध्याय सोलह वाक्य एक में प्रभु का वचन कहता है, मनुष्य योजनाएँ बनाता है लेकिन उनकी सफलता प्रभु पर निर्भर है। मनुष्य योजनाएँ बनाता है लेकिन उनकी सफलता प्रभु पर निर्भर है। क्या यह सत्य नहीं है? हम योजनाएँ बनाते हैं लेकिन उनकी सफलता प्रभु पर निर्भर है। इस दुनिया में कितने ही लोग हैं जो अपने लिए ढेर सारे सपने देखते हैं, ढेर सारी योजनाएँ बनाते हैं, लेकिन सबकी योजनाएँ सफल नहीं होती, सबके सपने साकार नहीं होते हैं। आज भी मुझे याद है, एक व्यक्ति के बारे में मुझे सुनने को मिला कि वो व्यक्ति अपने लिए एक बहुत सुंदर मकान बनवाया। मकान के निर्माण के बाद गृह प्रवेश के लिए लोगों को आमंत्रित करने के लिए गया था, लेकिन वो व्यक्ति घर वापस नहीं आया, उसकी लाश लाई गई।
हमारे जीवन में बहुत सारी योजनाएँ हैं, बहुत सारे सपने हैं। एक सत्य को हमें भूलना नहीं चाहिए कि उन सारी योजनाओं की सफलता प्रभु पर निर्भर है और इसलिए जरूरी है कि हम प्रभु पर निर्भर रहें, कठिन परिश्रम करें। मेहनत करना हमारा काम है, लेकिन उसको सफलता प्रदान करना प्रभु का काम है। एक बहुत सुंदर वचन है सूक्ति ग्रंथ के उसी अध्याय के वाक्य 33 में हम पढ़ते हैं, निर्णय के लिए चिट्ठियाँ पात्र में डाली जाती हैं, किंतु परिणाम प्रभु के हाथ में है। निर्णय के लिए चिट्ठियाँ पात्र में डाली जाती हैं, लेकिन परिणाम प्रभु के हाथ में है। हम बहुत सारी योजनाएँ बनाते हैं, लेकिन उसकी सफलता प्रभु के हाथ में है। इसलिए सूक्ति ग्रंथ के अध्याय 16 उसी अध्याय के वाक्य 3 में प्रभु का वचन कहता है, अपने सभी कार्य प्रभु को समर्पित करो, अपने सभी कार्य प्रभु को समर्पित करो और वह तुम्हारी योजनाओं को सफल बनाएगा। ये एक विश्वासी की जीवन शैली होनी चाहिए। हम और प्रभु अलग नहीं हैं। हम मेहनत करेंगे, अपना जीवन स्वयं जिएँगे और भक्ति करेंगे, ऐसा नहीं है। एक विश्वासी के जीवन में प्रभु घुला मिला रहता है, प्रभु जुड़ा हुआ रहता है। एक विश्वासी को अपने जीवन से प्रभु को अलग नहीं करना चाहिए। हमें एक बहुत सुंदर उदाहरण मिलता है यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय 2 में। वहाँ पर हम पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु मसीह काना नगर के विवाह भोज में गए थे। सुसमाचार में बताता है कि प्रभु यीशु मसीह की मां वहाँ पर उपस्थित थी। आगे हमें पढ़ने को मिलता है कि यीशु मसीह और उनके शिष्य भी वहां।